अगर यह दस प्रकार के जीव जंतु घर में आते हैं तो समझ जाओ चमकने वाला है आपका भाग्य। Vastu Shastra के अनुसार दस प्रकार के जीव जंतु अगर आपके घर में आते हैं या फिर आपके घर के आसपास अपना रहने का आशियाना बना लेते हैं तो उनसे आपको यह पता लगता है कि आपका भाग्य चमकने वाला है और आपका नसीब जागने वाला है। उनके घर में खुशियां, सुख, समृद्धि आने वाली है। यह दस जीव जंतु बड़े ही शुभ माने जाते हैं। अगर यह जीव जंतु आपके घर में आते हैं या फिर रहने लग जाते हैं तो आपको समझ जाना चाहिए कि माता लक्ष्मी आपसे प्रसन्न है, क्योंकि यह दस जीव जंतु हमारे घर के लिए बेहद शुभ माने जाते हैं या उसी के घर में आते हैं जिस घर में माता लक्ष्मी का आशीर्वाद होता है। यह जिस भी घर में आते हैं उस घर की दिनचर्या ही बदल जाती है और उस घर का भाग्य उदय होने से कोई नहीं रोक सकता। इन जीव जंतुओं में से कई जीव जंतु तो ऐसे भी है जो कि देवी और देवताओं के वाहन के रूप में कार्य करते हैं, जैसे कि दोस्तों भगवान नारायण का वाहन गरुड़ देव होते हैं, देवों के देव महादेव के वाहन नंदी के होते हैं, महादेव के पुत्र कार्तिक का वाहन मोर है। यह जीव जंतु बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत ही खास होते हैं। हर व्यक्ति को इन जीव जंतुओं की पहचान होना बहुत जरूरी है। अगर आप इन जीव जंतुओं के बारे में नहीं जानते हैं और यह आपके घर में आते हैं और आप इन्हें जाने या अनजाने में कष्ट पहुंचते हैं या फिर मार देते हैं तो इससे माता लक्ष्मी आपसे क्रोधित भी हो सकती है, जिसके कारण आपको अपने जीवन में असीमित परेशानियों का सामना भी करना पड़ सकता है। यदि आपके घर में भी ऐसे जीव जंतु आते हैं तो आप यह सोच सकते हैं कि आपका भाग्य उदय होने वाला है और आपका जो भी बुरा समय था और आपके जीवन में जो भी परेशानी थी वह सब समाप्त होने वाली है और और अब आपका अच्छा समय शुरू होने वाला है। तो आइए जानते हैं कौन से है यह दस जीव जंतु जिनके घर में आना बड़ा ही शुभ होता है। लेकिन उससे पहले अगर आप भी चाहते हैं कि माता लक्ष्मी का आशीर्वाद आप पर सदैव बना रहे तो इस वीडियो को एक लाइक करके आपके अपने को सब्सक्राइब कर ले और comment बॉक्स में जय लक्ष्मी माता लिखकर अपनी हाजिरी अवश्य लगाए। नंबर एक दोस्तों, छछुंदर आपने कई बार देखा होगा या वैसे तो ज्यादातर रात को ही निकलते हैं, लेकिन कई बार या दिन में भी घर में दिखाई दे जाते हैं। यह चूहे की तरह दिखाई देते हैं, लेकिन इनकी नाक चूहों से लंबी होती है। दोस्तों, अगर आपके घर में छछूंदर का प्रवेश हो गया है और यह आपको हर रोज दिखाई देने लग जाए तो समझ जाना कि दुनिया में अब ऐसी कोई ताकत नहीं जो आपके भाग्य को बदलने से रोक सके। छछूंदर का घर में देखना बहुत ही शुभ माना गया गया है। यह इस घर में प्रवेश करते हैं जिस घर में माता लक्ष्मी का आशीर्वाद रहता है। जी घर में भी प्रवेश करते हैं उसे घर के जातक का भाग्य चमक जाता है। छछूंदर अपने साथ सुख और शांति लेकर आते हैं। अगर छछूंदर किसी भी व्यक्ति के चारों ओर चक्कर लगा दे, व्यक्ति अपने जीवन में बहुत बड़ी तरक्की और सफलता हासिल करता है। उसकी तरक्की में कोई भी बड़ा नहीं आती है। वह दिन दुगनी और रात चौगुनी सफलता अपने जीवन में हासिल करता है। वैसे तो छुर किसी भी व्यक्ति के चारों ओर चक्कर नहीं लगता, लेकिन अगर वह ऐसा कर दे तो यह भी तय हो जाता है उसे व्यक्ति के जीवन से आप सभी परेशानियां खत्म होने वाली है। वह व्यक्ति आसमान को छूने लगता है। घर में छछूंदर का आना हमारे परिवार के लिए एक बहुत ही शुभ संकेत होता है। यदि हमारे घर में छछूंदर आता है तो, तो उस घर की दिनचर्या ही बदल जाती है, उस घर के सदस्यों की जिंदगी बदल जाती है और परिवार में खुशियां आने लगती है। मानो कि उस घर के अंदर स्वयं मां लक्ष्मी छप्पर फाड़कर खुशियां बरसाने वाली हो। यदि छछूंदर किसी व्यक्ति के घर के चारों तरफ चक्कर लगा दे तो ऐसे व्यक्ति के जीवन में धन प्राप्ति के कई रास्ते खुल जाते हैं और व्यक्ति के घर में सभी परेशानियों और क्लेश खत्म हो जाते हैं। नंबर दो, चूहा। दोस्तों, चूहा घर में दुख और दरिद्रता का संकेत लेकर आता है, इसलिए आपको अपने घर में कभी भी चूहे को नहीं रहने देना है। अगर आपको आपके घर में चूहा दिखाई देता है तो आप समझ जाइए कि आपके घर में दरिद्रता का वास है। ऐसे में आपको एक चूहे को तुरंत घर से बाहर निकाल देना है। आपको चूहे को मारना नहीं है, क्योंकि चूहा गणेश जी का वहां होता है। अगर आप इसे मारते हैं तो आपको इसका पाप लग जाएगा। चूहा पहले एक बहुत ही भयानक राक्षस हुआ करता था जिसे श्री गणेश जी ने हराकर अपना वाहन बना दिया, इसलिए इन्हें मार नहीं लेकिन इन्हें घर में न रहने दे। जितनी जल्दी हो सके चूहे को अपने घर से निकाल दे। यह जिस घर में होता है उस घर में दुख, दरिद्रता और कष्ट और पीड़ा हमेशा बनी रहती है। या प्लेग जैसी बहुत खतरनाक बीमारियों का भी कारण होते हैं। ऐसे घर में हमेशा बीमारियां बनी रहती है। नंबर तीन, मधुमक्खी। दोस्तों, अपने मधुमक्खी के को तो देखा ही होगा। अगर आपके घर के आसपास या फिर आपके घर में कहीं मधुमक्खी ने अपना छत्ता बना लिया है तो आपके घर में कभी बरकत नहीं होगी। जिस घर में मधुमक्खी अपना छत्ता बना लेती है उसे घर में हमेशा एक ना एक परेशानियां लगी रहती है। जिस घर में मधुमक्खी अपना छत्ता बना ले उसे घर के जातक की किस्मत में भी इतने छेद हो जाते हैं कि उसका नसीब कभी भी उसका साथ नहीं देता। जिस तरीके से मधुमक्खी के चट्टे में लाखों छोटे छोटे छेद होते हैं, इस तरह जिस घर में मधुमक्खी अपना छत्ता बनती है उसे घर के लोगों के नसीब में भी इस तरह छेद हो जाते हैं। साथ ही अगर घर में कोई छोटा बच्चा है और वह उसे छाते के करीब जाता है तो उसे मधुमक्खियां से हानि भी हो सकती है। इसलिए मधुमक्खियां को कभी भी अपने घर में छत्ता ना बनने दे और घर के आसपास भी मधुमक्खियां को छत्ता ना बनने दे। अगर आपको अपने घर में या फिर घर के आसपास कहीं भी मधुमक्खी का छत्ता दिखाई दे तो उसे तुरंत वहां से हटाने की कोशिश करें। ऐसा ना करने पर आपके घर में हमेशा दुख और कष्ट आते रहेंगे। नंबर चार, तितली। मित्रों, रंग बिरंगी सुनहरी तितलियां बहुत ही शुभ संकेत लेकर चलती है। अगर सुनहरी रंग बिरंगी तितली आपके घर में आती है, हर बार देखने में बहुत ही सुंदर और मनमोहक नजर आए तो समझ जाइए कि जिस तरह उसे तितली रंगीन है, इस तरह आपकी जिंदगी भी अब रंगीन होने वाली है। तितलियां अपने रंगों से हमारे जीवन में रंग बिखेर देती है और हमारा जीवन खुशियों से भर जाता है और हमारे घर में सुख समृद्धि आने लगती है। इसलिए तितली का घर में आना बहुत अच्छा माना जाता है। तितली जब भी किसी के घर में जाती है तो उसे घर में धन और खुशहाली की वर्षा होती है। ऐसे घर पर माता लक्ष्मी की कृपा दैव बनी रहती है। इसलिए अगर आपके घर में कोई भी तितली आई है तो आपको समझ जाना चाहिए कि आपके बुरे दिन जाने वाले हैं।
और आपके अच्छे दिन आने वाले हैं। नंबर पांच, बिच्छू। बिच्छू को दरिद्रता का संकेत माना जाता है। बिच्छू प्रति बड़ी पीड़ा का संकेत माना गया है। अगर बिच्छू किसी के घर में निकलता है तो इसे बहुत अशुभ माना गया है। लेकिन दोस्तों, अगर आपको दो बिच्छू एक साथ दिखाई दे जो कि एक दूसरे के आगे और पीछे हो और वह आपके घर की तरफ आ रहे हो तो आपको समझ जाना चाहिए कि आपके घर में माता लक्ष्मी प्रवेश कर चुकी है। बिच्छू दुख दरिद्रता का संकेत देते हैं, लेकिन अगर बिच्छू आपको इस अवस्था में दिखे तो समझ ले कि माता लक्ष्मी आपके घर में आगमन करने वाली है। नंबर छह, छिपकली। छिपकली को बहुत ही शुभ बताया गया है। बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो छिपकली को मार देते हैं, लेकिन आपको छिपकली को मारना नहीं चाहिए। जिनके घर में अगर छिपकली निकल आए तो वह उन्हें मार देते हैं। वैसे तो छिपकली का घर में निकलने से कुछ खास नहीं होता, लेकिन अगर आपके घर में कई सारी छिपकलियों एक साथ झुंड में दिख जाए तो इसे माता लक्ष्मी का बहुत ही शुभ संकेत माना जाता है। अगर आपको आपके घर में कहीं छिपकलियों का झुंड दिख जाए तो समझ जाइए कि आपके घर में अमीरी आने वाली है। श्री विष्णु पुराण के अनुसार यह बताया गया है कि आप पूजा कर रहे हैं तो आपको पूजा करते समय आसपास कहीं पर भी अगर आपको छिपकली दिखाई दे जाए तो यह बहुत जल्द आपका भाग्य उदय होने का संकेत होता है। ऐसे में आपके घर बहुत ही जल्द माता लक्ष्मी का आगमन होने वाला है या एक बहुत ही शुभ संकेत माना गया है। अगर आपको आपके घर में कहीं भी दो छिपकलियों दिखाई देती है जिनकी पूंछ कटी हुई है तो समझ ले बहुत ही जल्दी आपका भाग्य उदय होने वाला है। छिपकली को मारना एक बहुत बड़ा पाप है जिसकी माता लक्ष्मी आपसे नाराज भी हो सकती है और इससे आपको बहुत बड़ी परेशानी का सामना भी करना पड़ सकता है। नंबर सात, चींटियां। चींटी बहुत ही ज्यादा शुभ संकेत लेकर आती है। शास्त्र के अनुसार अगर किसी के भी घर में चींटी पूर्व दिशा की तरफ कोई भजन लेकर जा रही हो तो इसे बहुत ही शुभ संकेत माना गया है। यह बताता है कि आपका भाग्य बहुत जल्द चमकने वाला है, आपके दुखों के दिन जाने वाले हैं और आपके जीवन में सुख समृद्धि आने वाली है और आपके परिवार के सदस्यों की तरक्की होने वाली है। अगर आप किसी यात्रा के लिए रवाना होने वाले हैं और आपके घर में कोई विवाह संबंधी प्रॉब्लम चल रही थी तो वह अब खत्म होने वाली है। आपके घर में विवाह संबंधी कोई कार्य अटका हुआ है तो वह जल्द ही सुधरने वाला है। अगर आपके घर में चींटी दक्षिण दिशा की ओर से निकलती हुई दिखाई देती है या फिर दक्षिण दिशा की ओर से चींटी आपके घर में प्रवेश कर रही है तो आपको समझ जाना चाहिए कि आपको कहीं ना कहीं से धन की प्राप्ति होने वाली है और आपकी जल्द ही तरक्की होने वाली है। इसलिए आपको ध्यान रखना है कि आपके पैरों के नीचे चींटी ना जाए या एक बहुत बड़ा पाप है। इसलिए हो सके तो आपको रोटी का चूरा करके हर रोज उनके घर के आसपास छिड़क देना चाहिए। नंबर आठ, भंवरा। दोस्तों, जिस घर में भी भंवरा जाता है उसे घर में भाग्य उदय हो जाता है। उसे घर के व्यक्ति के जीवन में से सभी परेशानियों और उसकी सभी टेंशन खत्म हो जाती है। अगर भंवरा आपके घर में आता है तो आपको यह बताता है कि आपका भाग्य चमकने वाला है और आप बहुत ही जल्द अमीर बनने वाले हैं। दोस्तों, भंवरा बहुत कम ही लोगों के घर जाता है। अगर यह आपके घर आता है तो लाखों में से एक होते हैं। इसलिए इनका घर में आना कोई आम बात नहीं है या आपके घर में अपने साथ सौभाग्य लेकर आते हैं।
नंबर नौ, कछुआ। अगर कछुआ आपके घर आता है तो आपको समझ जाना चाहिए कि स्वयं श्री भगवान विष्णु जी के चरण आपके घर में पड़ चुके हैं, क्योंकि कछुआ बहुत ही किस्मत वालों के घर में ही आता है। ऐसे घर में श्री विष्णु की इतनी कृपा होती है कि मां लक्ष्मी स्वयं चलकर आती है। कछुआ जिस घर में जाता है उसे घर में भगवान नारायण और माता लक्ष्मी बिन बुलाए चले आते हैं, इसलिए कछुए का घर में आना बहुत ही शुभ संकेत माना जाता है। दोस्तों, यह सभी जानकारियां जन रुचि को ध्यान में रखकर दी जा रही। हमारा उद्देश्य किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाना नहीं है। हम इस संदर्भ में किसी प्रकार का दावा नहीं करते। अगर आपको आज की यह जानकारी पसंद आई हो तो इस वीडियो को एक लाइक करके आपके अपने चैनल को सब्सक्राइब कर ले। जय श्री कृष्णा, राधे राधे।